अलो दोस्तो एसु श्टेडिगान में आपका स्वागत है आज हम करने वाले हैं राजस्थान LDC के क्योशन्स जो राजस्थान जिक्के के हैं तो ये क्योशन्स बार-बार प्रिक्षा में पूछे जाते हैं तो चलिए श्टार्ट करते हैं क्योशन नमबर एक बारत के कालिकट में वास्कोडिगामा का आगमन कब हुआ A. 138 में B. 145 में C. 146 में D. 148 में तो इसका क्रैक टैंसर होगा D. 148 में क्योशन नमबर दो जोसेफ एंटन किसका आत्म कथात्मक खाता है तो इसका correct answer होगा सल्मान रुस्दी क्यों सन नमबर तीन राष्ट्रिय बाल अधिकार संद्रक्षन आयोक की स्थापना कब की गई थी ए दोजार शात में बी दोजार चैमें सी दोजार पांच में डी दोजार च्यार में तो इसका correct answer होगा ए दोजार शात में क्यों सन नमबर च्यार कोटायम सहर का संस्थापक कोन है ए सक्तिमान थानपुरन बी रोबर्ट मिश्ट्रो सी टी रामाराव डी इन में से कोई नहीं तो इसका correct answer होगा सी टी रामाराव क्यों सन नमबर पांच नारायन गुरू का जनम 22 अगस्त 1856 को किस गाउं में हुआ था जो त्रिवंतम पुरम के पास है तो इसका correct answer होगा क्यों सन नमबर छे दिवस कप किस से जुड़ा है तो इसका correct answer होगा क्यों सन नमबर साथ सोर मंडल का सबसे बड़ा गरह है A. सनी B. ब्रेस्पती C. पारा D. मंगल तो इसका correct answer होगा B. ब्रेस्पती क्यों सन नमबर आठ हिमाचल परदेश में किस नदी को रैब चंद्रभागा के नाम से जाना जाता है A. रवी B. चिनाब C. सतलज D. जेलम तो इसका correct answer होगा B. चिनाब नो डिंडी गुल किले पर कबजा करने वाले मुसलिम सासक का नाम क्या है A. हैद्रेली B. ओरंगंजेव C. सेर्षा D. उप्रोक्त में से कोई नहीं तो इसका सही answer होगा हैद्र अली A. क्योस्टन नमबर 10 क्योस्टन नमबर 10 फोटोग्राफ बनाने में निम लिखित रसायनों में से किसका उप्योग किया जाता है A. सोडियम क्लोराइड B. सिल्वर ब्रोमाइड C. अलुमीनियम हाइड्रोक्साइड D. सोडियम नाइट्रेट तो इसका क्रेक टैंसर होगा B. सिल्वर ब्रोमाइड क्योशन नमबर 11 बैक्टीरिया का परकार जो अपना भोजन शिवम तेयार कर सकते हैं A. सप्रोफाइड B. सल्फर बैक्टीरिया C. जिवानु भक्षी D. बैसिलस तो इसका क्रेक टैंसर होगा B. सल्फर बैक्टीरिया क्योशन नमबर 12 पास्चूरीकरण की एक प्रिक्रिया है A. दूद को 0 डिग्री सेल्शेस तक ठंडा करना B. दूद को उबाल कर गरम करना C. मद्यम ताप के बाद दूद को ठंडा करना D. ठंडा करने के बाद मद्यम हिटिं तो इसका सही एंसर होगा D. ठंडा करने के बाद मद्यम हिटिं क्योशन नमबर 13 एतिहासिक मंदिर प्रवेश उद्धोशना पर हस्ताक्षर करने वाले राजा थे A. सक्तिमान तंपुराण B. स्रीचित्रा थिरुनल बलराम वर्मा C. आईलम थिरुनल D. मार्तन वर्मा तो इसका क्रेक्ट एंसर होगा B. स्रीचित्रा थिरुनल बलराम वर्मा क्योशन नमबर 14 भारत के साथ व्यापार शुरू करने वाले पहले यूरोप ये कौन थे A. डच B. अंग्रेजी C. फ्रेंच D. पुर्तगाली तो इसका क्रेक्ट एंसर होगा D. पुर्तगाली क्योशन नमबर 15 भूदान आंदोलन किसने शुरू किया था A. मातमा गांदी ने B. विनोबा भावे C. आचार्य करपलानी D. जय प्रकास नारायन तो इसका क्रेक्ट एंसर होगा B. विनोबा भावे क्योशन नमबर 16 सर्ष्वती सम्मान किसको मिला था A. मादवी कुट्टी को B. ललितामबी का अंतरजनम C. सुगट कुमारी D. बालमनी अम्मा तो इसका क्रेक्ट एंसर होगा D. बालमनी अम्मा अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले झालमनी अम्मा